हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आपका मेरे चैनल में जिसका नाम है pammi with Taruna. मैं Taruna स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल में। बाहर आ रहा है पानी तो बात उसको इग्नोर कीजिएगा, मोटर चल रही है, मोटर की आवाज़ आ रही है। तो मैं आप लोगों के साथ कुछ बातें हैं वो शेयर करना चाहती हूँ। सावित्री दो बातें रख रही है, पॉजिटिव भी बातें रखने की कोशिश करती है और नेगेटिव भी बातें रखने की कोशिश करती है। बातों ही बातों में वो बातें भी बोल जाती है जो उसको नहीं बोलनी होती है। जैसे कि उसने अभी कुछ टाइम से ये अपना पॉइंट उठाया हुआ था कि मैं घर के सभी लोगों का ख्याल रखती हूँ, मैं घर में आई हूँ इस घर में तो मैं सिर्फ इसलिए आई हूँ कि मैं सबको खुश रख सकूँ। भैया सबको खुश रखने का मतलब ये नहीं है कि आप अपनी खुशियों पर फुल स्टॉप लगा दें, ऐसा नहीं होना चाहिए। देखिए आप अगर व्लॉगिंग करते हैं तो व्लॉगिंग में कुछ भी नहीं छुप सकता है। व्लॉगिंग का रीज़न ये है कि व्लॉगिंग में आप प्लस आप जो दिखाना चाहते हैं ऑडियंस को वो ऑडियंस तो देखती देखती है। दूसरी चीज़ें कुछ ऐसी भी होती हैं जो कि आपको ये चीज़ें समझ में आनी चाहिए कि ये बंदे ने अगर मुझे बोला है तो कहीं दूसरा बंदा मेरी उस बात पे फोकस तो नहीं कर रहा है, कहीं मेरी उस बात पे उसने डाउट तो नहीं रखे हैं अपने, कहीं मेरी उस बात पे उसकी नज़र तो नहीं है। ऐसे कुछ मतलब बातें चलती रहती हैं जब हम ब्लॉगिंग करते हैं, क्योंकि ब्लॉगिंग का मतलब होता ये है कि हम जो रियल में हैं वो चीज़ें आप लोगों के साथ दिखाते हैं। सजना धजना सज सवर के अगर हम आप लोगों के सामने आके बैठेंगे तो उसको एक व्लॉगिंग नहीं कहेंगे, उसको एक वीडियो कहेंगे। व्लॉगिंग में आप जैसे हो वैसे ही, जैसे आप रहते हो, सब चीज़ें जैसे मैसी रहती है उसको व्लॉगिंग कहते हैं। पर कहीं ना कहीं आपके घर के अंदर इतनी ज़्यादा में इतनी ज़्यादा नेगेटिविटी है कि जो कि निकलने का नाम ही नहीं ले रही।
आपके घर।
रीज़न आपके घर की, आप कहते हो कि आपके घर में जगह नहीं है, सामान बहुत ज़्यादा है, तो मैं आपको एक एडवाइस दूंगी, अगर आप बॉटलों की जगह बाल्टी में या फिर आ, मतलब जो पानी के म्यूरजग आते हैं आप उनके अंदर भी पानी स्टोर करेंगे तो भी बहुत अच्छा रहेगा। अगर आप इस तरीके की, अब देखो कितनी अनगिनत बोतलें आपके घर में रहती हैं, उन बोतलों को भरने में भी टाइम लगता है, प्लस पॉइंट। दूसरी चीज़ें, अगर आपके पास म्यूरजग रहेगा तो वो आपको साफ़ करेंगे, अच्छे से रखोगे। ऐसे आप तीन इतनी अगर आपको पानी का रहता है कि आप इतने दिन में पानी करोगे, इतने दिन में वो चीज़ें करोगे, तो उसके लिए आपको ना म्यूरजग का यूज़ में लेना चाहिए। म्यूरजग जिसको बोलते हैं, कैंपेन बॉक्स भी बोलते हैं, या फिर अगर आप पता नहीं आप इतने बड़े शहर में रहते हैं, आप बोलते हो कि मैं इतने बड़े शहर में रहती हूँ, तो वहाँ पर हम यहाँ छोटे छोटे शहरों में भी पानी की बोतलें घर तक देने के लिए आते हैं और म्यूरजग तक वो चीज़ें दे के जाते हैं। आप तो जाते हैं, अपना पैसा देते हैं, तब जाके पानी भर के लेके आते हैं। बट हमारे यहाँ तो भैया हमने नहीं देखा, हालांकि हमारे यहाँ भी फ़िल्टर पानी आता है, पर ऐसा नहीं है कि वो अपना बर्तन नहीं देते, अपने जग में पानी दे के जाते हैं और हम उसको अच्छे से वॉश करके धो के और उनको देते हैं पानी लाने के लिए, और वो घर पर ही दे के जाते हैं। भैया आपका तो हमें समझ में नहीं आ रहा है, पर मैं सिर्फ आपको बोल रही हूँ, इतनी सारी बोतलों से सोचो, थोड़ा सा सोच के देखिएगा, इतनी सारी बोतलों से एक तो जगह गिरती है, दूसरी चीज़ें क्या है, एकदम मैसी मैसी सा लगता है, देखने का भी मन नहीं करता है। और आप अपनी सुविधा का भी थोड़ा सा आपको ख्याल रखना चाहिए, आपके पति को भी इस चीज़ को सोचना चाहिए। जब वो दिन रात बाबू बाबू कहने से बाबू नहीं होता, बाबू की केयर भी करनी होती है। एक बात बताओ, दिन भर में तो मानते हैं कि दिन में भैया सब लोग चश्मा पहनते हैं, रात में चश्मा कौन पहनता है? कौन पहनता है रात में चश्मा? भैया जो रात में चश्मा पहनेगा वो तो बेचारा वैसे ही गिर के अंधा हो जाना है। ठीक है, ऐसा नहीं करना चाहिए ना। अपने देखो कि आपने सावित्री के व्लॉग्स का क्या रेड पीटा है, पीटा है ना, तो उसको समझो और उस चीज़ के ऊपर बात करो। जिस नंद के मारे सावित्री ने शादी की थी वो नंद तो कहीं दिखाई नहीं देती। उसने कहा था कि उसके घर में भी उसके भाई थे ऐसे जिसकी वजह से वो पूरी उनकी केयर करती थी, हर चीज़ उनकी देखती थी, तो इसी वजह से उसने अपनी शादी के लिए हाँ की। इतनी उम्र में दिखने वाले अंकल जी टाइप से उसने शादी की सिर्फ इसलिए क्योंकि उनकी एक बहन थी। सेवा करने का इतना शौक रहता है तो वो चीज़ें ठीक है, पर इतना भी सेवा करने का वो मत रखिए कि आपको आगे जाकर इस चीज़ का हर्जाना आपको ही भुगतना पड़े। हमको या किसी और को नहीं भुगतना होगा, आप ही उस चीज़ के लॉस में प्रॉफिट में आप ही जाएंगी, क्योंकि आप ही का फैसला है। शादी का एक ऐसा फैसला होता है जो कि उम्र भर उम्र भर हमें अगर अच्छा निकल जाता है तो उसकी तारीफ़ करते हम नहीं थकते हैं, अगर कहीं भी थोड़ा बहुत ऊंच नीच हो जाती है तो फिर उसके लिए हमें सेक्रीफाइस भी करने पड़ जाते हैं। तो सेक्रीफाइस वाली लाइफ से अच्छा है कि हम टेंशन फ्री वाली लाइफ जिएं। और आपने जो डिसीज़न लिया है और जिसके बिहाफ पे आपने बोला कि आपने अपनी नंद के ही लिया यहाँ पर शादी की है, तो वो नंद आपकी कहीं दिखाई नहीं देती, कहीं भी कैसे भी दिखाई नहीं देती। तो ऐसी चीज़ें मत फैलाइए। मुझे कहीं से पता चला और जिन सिस्टर से मुझे पता चला तो वो चीज़ें मैं देखकर एकदम शौक रह गई थी इस चीज़ को, क्योंकि शायद मैं प्रॉपर यूट्यूब पे नहीं रहती हूँ तो मैंने उतना नोटिस नहीं किया। पर जिन सिस्टर की वीडियोस मैंने देखी उन्होंने इस चीज़ को बोला है। सिस्टर इन लॉ की वीडियोस डाली थी जो बिल्कुल आ, मैं कैसे बोलूँ, नहीं बोल सकती हूँ, तो I hope कि आप समझ जाएंगे। उसके शरीर पर कपड़े नहीं थे, उस टाइप की वीडियोस उसने डाली थी। तो थोड़ा सा माइंड का यूज़ करते, व्यूज़ एक अलग कैटेगरी में आ जाते हैं। अगर आप व्यूज़ के लिए सब चीज़ कर रही हैं तो आपकी पर्सनल लाइफ भी एक कंटेंट ही बन के रह जाएगा, अगर आप व्यूज़ के लिए ये सब चीज़ कर रही हैं तो। देखो, जो एक रियल में होता है वो चीज़ें छुप नहीं सकती हैं, ना आप छुपा सकते हैं ना मैं छुपा सकती हूँ, वो हमेशा दिख ही जाती है। और डिप्रेशन आपके फेस पर आजकल समझ में आता है। फेक हंसी और रियल हंसी का भी हम लोग समझते हैं कि रियल क्या होता है और फेक हंसी क्या होती है। और ख़ास तौर पे ना वो लेडीज़ आपको ज़रूर जज करेंगी जो हाउस वाइफ हैं, जो आपके लिए ब्लेसिंग मांगती हैं, जो आपके लिए ये चीज़ें सोचती हैं कि आप बिल्कुल सही रहो।
अब आप उनको पता नहीं किस वे में देखती हैं तो वो तो आप ही जाने। तो फ्रेंड्स, मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अपना और अपनी फैमिली का ख्याल रखिएगा, दुआओं में मुझे याद कीजिएगा। Bye bye, love you all, thanks for watching. जय श्री कृष्णा, राधे राधे। चैनल पे नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो अच्छी लगती है लाइक एंड शेयर कीजिएगा। इस वीडियो के रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन हो कमेंट सेक्शन में देना मत भूलिएगा।